हेलो दोस्तों, नमस्कार। आइए स्टार्ट करते हैं आज की क्लास ट्वेंटी फर्स्ट ऑफ दिसंबर का editorial. टाइटल है turbulence in south. Turbulence जो वर्ड है इसका मतलब होता है उथल पुथल। ये पहले भी आपने कहीं देखा होगा। Turbulence के सिनोनिम्स आप डाल सकते हो ट्यूमल्ट, या फिर आप इसे कह सकते हो अपहीवल, या आप इसे कह सकते हो डिसऑर्डर। उथल पुथल को बोलते हैं, स्टॉर्म को भी कह सकते हैं, तूफान को भी कह सकते हैं, ठीक है। तो south में, दक्षिण में उथल पुथल मची हुई है, तूफान आया हुआ है। किसको लेकर लिखा गया है? The heavy rain in southern Tamil Nadu. Heavy rain, भारी बारिश, किसमें? दक्षिण तमिलनाडु में। वेदर फोरकास्टिंग, फोरकास्ट का मतलब होता है पूर्वानुमान बताना, मौसम की पूर्व जानकारी देना फोरकास्ट कहलाता है। फोरकास्ट के तीनों फॉर्म सेम होती हैं, ठीक है ना। और ना केवल फोरकास्ट बल्कि जिस भी वर्ड में कास्ट आता है, चाहे वो टेलीकास्ट हो, चाहे वो ब्रॉडकास्ट हो, या केवल कास्ट हो। कास्ट का मतलब होता है फेंकना या डालना। वोट डालने के लिए कास्ट यूज करते हैं, फेंकने के लिए भी कास्ट यूज करते हैं, ठीक है। तो इनके तीनों फॉर्म सेम हैं, forecast, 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 telecast, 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 broadcast, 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 है ना। और ये कास्ट, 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 ऐसे। तो तीनों फॉर्म सेम है। फोरकास्ट का मतलब पूर्वानुमान देना होता है, टेलीकास्ट और ब्रॉडकास्ट प्रसारण को बोलते हैं, और कास्ट है वो फेंकना या डालना होता है। तीनों फॉर्म सेम है। तो ये लिखा गया है सात, दक्षिणी तमिलनाडु में जो बारिश है, भारी बारिश हो रही है उसको लेकर, और मौसम की पूर्व जानकारी को लेकर, और प्रिपेयर्डनेस और तैयारियां कैसी है उसको लेकर, ठीक है। प्रिपेयर्डनेस क्या है? तैयारी, और नाउन है ये क्योंकि नेस जुड़ा हुआ शब्द है। जिन वर्ड्स के एंड में सफिक्स के रूप में नेस मिलता है वो एडजेक्टिव नाउन होते हैं, जैसे सैडनेस होता है, हैप्पीनेस होता है, ये प्रिपेयर्डनेस हो गया है ना, फॉन्डनेस होता है। आगे देखिए किस बारे में है। इंडिया मस्ट इंश्योर। इंश्योर देखिए दोस्तों, तीन चीजें मैंने पहले भी बताई हैं आपको। एक वर्ड होता है I N S U R E, एक वर्ड होता है E N S U R E, और एक वर्ड होता है A double S U R E. ऐसे करके तीन शब्द हैं। इंश्योर जो होता है बीमा करना होता है, इसका मतलब है बीमा करना, ठीक है। ये वाला जो इंश्योर, ये सुरक्षा देना भी होता है, बीमा का मतलब सुरक्षा कवर है, इंश्योर का मतलब है सुनिश्चित करना, और अश्योर जो है इसका मतलब है आश्वस्त करना, ठीक है। ऐसे करके तीन शब्द हैं ये। तो भारत को मस्ट वो मॉडल है, मॉडल के साथ बेस फॉर्म आती है, तो भारत को जरूर से जरूर क्या करना चाहिए? सुनिश्चित करना चाहिए। क्या? बेटर कोहिशन। कोहिजन बोलते हैं इसको। कोहिजन का मतलब होता है यूनिटी, एकता कह सकते हो, एकजुटता कह सकते हो, या इन अग्रीमेंट, तालमेल कह सकते हो, इन अग्रीमेंट।
तो भारत को जरूर से सुनिश्चित करना चाहिए कि और बेहतर तालमेल हो किसके बीच, एजेंसीज के बीच में, ठीक है। ड्यूरिंग डिजास्टर, जब भी आपदाएँ आएँ, डिजास्टर्स का मतलब आपदा, <coughs> ड्यूरिंग, ड्यूरिंग है वो प्रेपोजिशन है, तो जब भी आपदा आए तो वहाँ पे एजेंसीज के बीच में क्या बेहतर तालमेल होना चाहिए, ये सुनिश्चित करना ही चाहिए। इंडिया सब्जेक्ट है, मस्ट इंश्योर वर्ब है जिसमें मस्ट मॉडल है और ये बेस फॉर्म है। आगे देखिए, इसका स्क्रीनशॉट मतलब जो भी स्क्रीन पीडीएफ है और वर्ड लिस्ट है वो आपको मिल जाती है Telegram चैनल Ashish Classes से। साथ में एक Ashish Classes एप्लीकेशन का लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड करवाया गया है। वहाँ पर आपको ग्रामर के courses, grammar zero to advance level की ग्रामर किसी भी परीक्षा के लिए हो वो वहाँ पे उपलब्ध है। इसके अलावा आरएएस के लिए, आरएएस मेंस की तैयारी कर रहे हो आप, या आरएएस की तैयारी करना शुरू किया है, या किसी ऐसे परीक्षा की तैयारी कर रहे हो जहाँ पे आपको ट्रांसलेशन पूछा जाता है, जहाँ पे आपको कंपोजिशन पार्ट पूछा जाता है, वहाँ उसके लिए एक कोर्स उपलब्ध करवाया गया है। वो कोर्स जल्द ही अब कंप्लीशन की ओर है, है ना, तो वो आप बाई कर सकते हो। और बहुत सारे और भी कोर्सेज हैं, कुछ पीडीएफ्स भी उपलब्ध हैं, कुछ ई बुक्स भी उपलब्ध हैं, वो सब आप देख लें एक बार आप वहाँ जाके, और वहाँ से आप एक्सेस कर पाएँगे। देखिए विस्तार से इसको पढ़ते हैं। December has been a month, December has been रहा है, अ मंथ एक महीना, किसका, Turbulence का, उथल पुथल का, फॉर तमिलनाडु, किसके लिए, तमिलनाडु के लिए। दिसंबर की वर्ब है वो हैज है, हैज के साथ थर्ड फॉर्म बीन है। अ मंथ ए डिटर्मिनर है, ये नाउन है, ओ प्रेपोजिशन है, ये इसका ऑब्जेक्ट है, नाउन है, फॉर प्रेपोजिशन है, ये इसका ऑब्जेक्ट है, नाउन है, और तमिलनाडु चूँकि नाम है राज्य का तो प्रॉपर नाउन इसको कहना पड़ेगा। तो दिसंबर जो है वो तमिलनाडु के लिए उथल पुथल का महीना रहा है। Just when the northern parts of the state, ठीक तभी, जस्ट then ठीक तभी, the northern parts of the state, जो उत्तरी क्षेत्र हैं, उत्तरी भाग हैं राज्य के, राज्य कौन सा है, तमिलनाडु, इसलिए द लग रहा है क्योंकि हम तमिलनाडु की चर्चा करते हुए आ रहे हैं तो द लगा सकते हो यहाँ पे आप। चेन्नई एंड नेबरिंग डिस्ट्रिक्ट्स, ठीक है, तो उत्तरी जो भाग है इस राज्य के, चेन्नई है और जो बाकी के जो जिले हैं, नेबरिंग मतलब पड़ोस के जो राज्य हैं, were recovering from cyclone Michaung. अब ये जो हैं ये उत्तरी भागों के लिए, इन नदर्न पार्ट्स के लिए वर्ब दे दी आपको, वर रिकवरिंग पास्ट कंटिन्यूअस है, ये रिकवर कर रहे थे किससे, साइक्लोन चक्रवात, मिचोंग उसका नाम था, एक चक्रवात आया था मिचोंग नाम से, इससे ये वापस मतलब रिकवर कर ही रहे थे, ठीक है। That cross the coast two weeks ago, that आ रहा है इस मिचोंग के लिए। मिचोंग ने क्या किया, क्रॉस किया, पार किया, क्या, तट, कब, दो सप्ताह पहले। एगो के साथ में पास्ट इंडेफिनिट लगता है तो ये पास्ट इंडेफिनिट क्रॉस दे रखा है। The southern parts, दक्षिणी जो हिस्से हैं, स्पेशली थूथुकुडी, विशेषकर ये वाला, तिरुन, तिरुनेलवेली, तेनकाशी एंड कन्याकुमारी डिस्ट्रिक्ट्स। अब ये विशेष करके इन इन जिलों की बात की है। वर बैटर्ड, बैटर का मतलब यहाँ पे है डैमेज करना, या फिर आप इसे कहेंगे रूइन करना, या इसे कहेंगे डिस्ट्रॉय करना, नष्ट कर देना, क्षतिग्रस्त कर देना। <coughs> तो ये जो दक्षिणी भाग हैं इनको तहस नहस कर दिया गया। Extremely heavy rainfall, rainfall noun है, हैवी एडजेक्टिव है, एक्सट्रीमली एडवर्ब है। देखो नाउन की विशेषता बताएगा एडजेक्टिव तो एडजेक्टिव है, एडजेक्टिव की विशेषता बताएगा एडवर्ब तो एडवर्ब है। तो इनको तहस नहस कर दिया गया बहुत ज्यादा भारी बारिश के द्वारा। ओवर, ओवर मतलब ड्यूरिंग। कब हुई ये बारिश? ये हुई Sunday to early Monday, Sunday को शुरू हुई और मंडे सुबह तक चली, है ना। अर्ली मंडे मतलब सुबह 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 चली मंडे तक। ओवर मतलब इस दौरान जो बारिश हुई उसने। फिर समझिए कहां से स्टार्ट करें, ये देखिए, जस्ट when ठीक तभी जब उत्तरी जो हिस्से हैं राज्य के, चेन्नई और जो पड़ोसी जिले हैं वो रिकवर कर ही रहे थे साइक्लोन मिचोंग से, जिसने दो सप्ताह पहले तट को पार किया था। तो दक्षिणी हिस्से हैं विशेष करके ये, ये जिले, इनको तहस नहस कर दिया गया बहुत भारी बारिश ने। कब? इस दौरान हुई बारिश ने। ठीक है, इसका स्क्रीनशॉट आप ले सकते हैं। एट्रीब्यूटेड टू, ये काफी बार आता है वर्ड, इसके साथ टू लगता है, एक तो ये ध्यान रखना है। एट्रीब्यूट का मतलब क्या होता है? एट्रीब्यूट का मतलब होता है एस्क्राइब, इसका मतलब होता है एक्रेडिट, ठीक है, क्रेडिट भी कह सकते हो, श्रेय देना। आप इसको ऐसा पढ़ो, इसके चलते, है ना, इसके कारण। <coughs> तो अपर एयर सर्कुलेशन, ऊपरी जो एयर सर्कुलेशन हो रहा है, वायु का जो सर्कुलेशन है, उसके चलते 39 प्लेसेस रजिस्टर्ड, उनचालीस स्थानों ने दर्ज किया। रजिस्टर का एक सिनोनिम होता है लोग, दर्ज करना। एक्सट्रीमली हैवी रेनफॉल, काफी भारी बारिश, कितनी? 21 सेंटीमीटर से ज्यादा। लेवल में ऊपर की बात करोगे तो अबव आएगा, लेवल में नीचे की बात करते तो आता है यहां पे बिलो। तो 21 सेंटीमीटर से अधिक बारिश की 24 घंटों में। तो ऊपरी एयर सर्कुलेशन के चलते, सर्कुलेशन का परिसंचरण बोलते हैं, वायु परिसंचरण बोल सकते हैं इसको। <coughs> तो ऊपरी वायु परिसंचरण के चलते उनचालीस स्थानों ने बहुत भारी बारिश यहां पे दर्ज की है, 21 सेंटीमीटर से ज्यादा 24 घंटों में। ठीक है, आगे कहा ये कयाल पट्टिनम इन थूथुकुडी, अब ये एक जगह है यहां पे, इस जगह ने रिकॉर्ड किया, दर्ज किया। फिर से लोग यहां पे लगा सकते हो, इसका सिनोनिम अ वॉपिंग, वॉपिंग का मतलब होता है मैसिव, या फिर आप इसे कहेंगे ह्यूज, बहुत भारी भरकम। तो इसने क्या किया, इसने दर्ज की बहुत भारी पिचानवे सेंटीमीटर बारिश। कब? While eight other places recorded over 50 centimetre in the same period. उसी समय में जब आठ और जगहों ने दर्ज किया 50 सेंटीमीटर से ज्यादा। अब यहां देखो 21 सेंटीमीटर ज्यादा को इसने अबव लिखा, यहां इसने लिखा 50 सेंटीमीटर ज्यादा को ओवर, यहां भी अबव लग सकता था, ठीक है। और से अधिक बताना चाहते हो आप मोर देन, तो फिर ओवर लगा सकते हो। तो दोनों जगह एक ही प्रीपोजिशन लगना चाहिए, या तो ओवर या अबव। अगर आप एक लेवल मान लेते हो तो लेवल में ऊपर के लिए अबव, और से अधिक की बात करते हो तो वहां पे आप लगाइए ओवर, ठीक है।
वाइल है वो कॉन्ट्राडिक्टरी स्टेटमेंट को डिनोट करने के लिए आता है, दो विरोधाभासी सेंटेंसेस को जोड़ने के लिए आता है, ठीक है। तो कयाल पट्टिनम थूथुकुडी में जो स्थान है उसने बहुत भारी भरकम बारिश पचानवे सेंटीमीटर दर्ज की, जबकि आठ और जो जगह हैं, कल भी मैंने बताया था अदर के बारे में कि अदर है वो जेनरिक रेफरेंस में यूज होता है, जब प्लूरल नाउन आगे होती है तब लगता है, ठीक है। तो आठ और जगहों ने दर्ज की पचास सेंटीमीटर से अधिक बारिश, कब? इसी पीरियड में, इसी समय काल में। The entire weather activity was considered, entire संपूर्ण एडजेक्टिव है, वेदर एक्टिविटी ये कंपाउंड नाउन है और the determiner है। इसकी वर्ब है वो वॉज कंसीडर्ड है, पैसिव वॉइस है, बी के साथ थर्ड फॉर्म है, ये पास्ट इंडेफिनिट का पैसिव है। सेकंड फॉर्म का पैसिव किससे बनता है? वॉज वर के साथ थर्ड फॉर्म से। तो पूरी की पूरी जो वेदर एक्टिविटी है उसको कंसीडर किया गया, उसको माना गया। कंसीडर क्या होता है? मानना। क्या माना गया? अ फ्रीक अकरेंस। फ्रीक होता है दोस्तों एनोमलस, एनोमलस कह सकते हो, अटिपिकल, असामान्य को बोलते हैं, अनयूजुअल। हिंदी में क्या कहोगे? असामान्य, ये होता है हिंदी में इसका मतलब। तो पूरी की पूरी वेदर एक्टिविटी को ऐसा माना गया कि ये फ्रीक अकरेंस है। अकरेंस का मतलब है अकर होने का प्रोसेस, मतलब घटित होने की प्रक्रिया। अकर का एक सिनोनिम बताता हूं आपको, O double C U R, occur जो होता है इसका सिनोनिम होता है ट्रांसपायर, ये इसका सिनोनिम है, ठीक है। तो पूरी की पूरी वेदर एक्टिविटी जो है उसको कंसीडर किया गया एक बहुत ही अजीबोगरीब occurrence in the ongoing. Ongoing का मतलब है कंटिन्यूअस, इस लगातार चल रहे नॉर्थ ईस्ट मानसून, जो उत्तरी पूर्वी मानसून है अभी जो जारी है, उसमें एक अजीब सी घटना इसको माना गया, ठीक है। इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। आगे कहा nearly four million people have been badly affected. Nearly मतलब लगभग, about, approximately, around four million people, चार मिलियन लोग मतलब चालीस लाख लोग। Have been, ये इसकी वर्ब है, have been के साथ थर्ड फॉर्म दे रखी है, ये पैसिव हो गया और ये प्रेजेंट परफेक्ट का पैसिव है। प्रेजेंट परफेक्ट में वर्ब कौन सी आती है? हैज have के साथ थर्ड फॉर्म, और पैसिव बनाते हो तो क्या आता है? बीन लगाते हैं उसके साथ में। अफेक्टेड, देखिए इफेक्ट जो होता है ये नाउन होती है, हालांकि ये वर्ब भी होती है लेकिन प्रभाव के अर्थ में ये नाउन है। इंपैक्ट भी क्या होती है? नाउन है, प्रभाव, ये वर्ब भी हो सकती है, इफेक्ट, इंपैक्ट प्रभाव डालने के अर्थ में। अफेक्ट जो है वो वर्ब है। एक बात बता दूं यहाँ पे, हालांकि यहाँ तो काम की बात नहीं है लेकिन फिर भी आप कहीं पर पूछ सकते हैं आपसे, इन दोनों के साथ में प्रेपोजिशन ऑन लगाते हैं, प्रभाव पड़ा है तो किस पर पड़ा है, इसके साथ में हम प्रेपोजिशन लगाते ही नहीं है। अफेक्ट के साथ में कोई प्रेपोजिशन लगाते ही नहीं है, ट्रांजिटिव वर्ब ये होती है और उन दोनों के साथ नाउन है तो ऑन लगाते हैं। यहाँ <clears throat> very badly जो है बैडली एडवर्ब है, वेरी भी एडवर्ब है। एडवर्ब की विशेषता दूसरा एडवर्ब बता सकता है, तो एडवर्ब के पहले एक एडवर्ब और आ सकता है। तो लगभग 40 लाख लोग जो है बहुत बुरी तरह प्रभावित हुए। एज पॉइंटेड आउट, जैसा कि पॉइंट आउट किया गया, जैसा कि पॉइंट आउट मतलब ये बताया गया, इशारा किया गया इस तरफ, किसके द्वारा? तमिलनाडु के चीफ मिनिस्टर एम के स्टालिन के द्वारा। किसमें? इन हिज लेटर, अपने पत्र में। हिज आ रहा है पजेसिव एडजेक्टिव, ये नाउन है। किसको पत्र लिखा? डिफेंस मिनिस्टर राजनाथ सिंह को। तो एम के स्टालिन जो वहां के मुख्यमंत्री हैं, उन्होंने रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह को एक पत्र लिखा। उसमें इन्होंने इशारा किया कि 40 लाख से लोग, 40 लाख लोग जो हैं वो बहुत बुरी तरह प्रभावित हुए हैं। फिर कह रहा है कि द, ये जो तमिर भरनी रिवर जो है, ये नदी का नाम है, इवन सो, इस रिवर ने, नदी के नाम से पहले द लग रहा है, ठीक है, इवन सो, इवन का मतलब ये एडवर्ब होता है, इसका मतलब होता है भी। <coughs> तो इस नदी ने भी क्या किया? सो देखा। अब हालांकि यहां पे इवन जो है वो आना तो चाहिए था यहां पे, इस नदी ने भी, जिसकी विशेषता बताता उससे पहले आता है, और जो बाद में आता है वो काम टू करता है, टी डबल ओ, तो यहां टू होना चाहिए था फिर, ठीक है। तो इस रिवर ने भी देखा क्या? A flow of 1.5 lakh cubic feet per second cusecs, another rarity. अब ये इतना प्रवाह देखा पानी का, ये जो क्यूबिक दे रखा है ये मापन की इकाई है, क्यूसेक्स इसको बोल सकते हैं। तो पर सेकंड इसने 1.5 लाख क्यूबिक फीट जो पानी का प्रवाह देखा, एक्सपीरियंस किया, ठीक है, सो है वो इसकी वर्ब है। अनदर रेयरिटी मतलब ये एक और दुर्लभ चीज है, जैसे अजीबोगरीब बताया था ना, फ्री का करेंस है, वैसे ये भी एक दुर्लभ चीज है, है ना, विरल चीज है, रेयरिटी मतलब दुर्लभ। Even though the exact data on human loss has not yet been ascertained. Ascertained का मतलब होता है फाइंड आउट, डिस्कवर, पता लगाना। फाइंड आउट, इसको डिस्कवर भी कह सकते हैं, या फिर इसको कह सकते हैं मेक सर्टेन, सुनिश्चित करना। ये वर्ब है, ठीक है, और ये पैसिव दे रखा है किसका? प्रेजेंट परफेक्ट का। येट मतलब अब तक, अंटिल now. Yet adverb है, इसका मतलब होता है अंटिल now. तो कह रहा है यद्यपि एग्जैक्ट डेटा जो है ह्यूमन लॉस को लेकर वो अभी भी एसर्टेन नहीं किया गया है, अभी भी ह्यूमन लॉस की कितना लोग मरे हैं इस चीज को अभी भी एसर्टेन नहीं किया गया है, मतलब अभी तक इस बात का पता नहीं लगाया गया है। The tally will be on the lower side, लेकिन जो संख्या है, टेली मतलब जो तालिका होगी, जो संख्या होगी वो will be होगी ऑन द लोअर साइड, मतलब कम होगी संख्या, मरने वालों की संख्या जो है वो कम होगी, ये कहना चाहता है। टेली की वर्ब जो है वो will be है, will model है और ये बेस फॉर्म दे रखी है यहाँ पे, ठीक है। तो इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं आप।
फिर कह रहा है train with about 800 passengers from Tiruchendur to Chennai. एक ट्रेन जो जा रही थी तिरुचेंदुर से चेन्नई, इसमें 800 लगभग पैसेंजर्स थे इस ट्रेन को। इस ट्रेन की वर्ब है वॉज स्टॉप्ड, इसको रोका गया। अच्छा, स्टॉप के दो मतलब होते हैं, स्टॉप का रुकना भी होता है खुद से और रोकना भी होता है, दोनों ही मीनिंग में आ सकता है। तो इस ट्रेन को रोका गया at the Shri Vaikuntham station, इस स्टेशन पर, ठीक। Going by initial reports, going by का मतलब अकॉर्डिंग टू, इसके अनुसार। तो शुरुआती रिपोर्ट्स, इनिशियल मतलब शुरुआती, शुरुआती रिपोर्ट्स के अनुसार इंफ्रास्ट्रक्चर जैसे कि रोड्स, रेल लाइंस, कैनल्स मतलब नहर, tanks, electric poles and many houses, ये है इंफ्रास्ट्रक्चर। शुरुआती रिपोर्ट्स के अनुसार जो इंफ्रास्ट्रक्चर है ये वर्णन कर दिया, इस इंफ्रास्ट्रक्चर को हैज टेकन अ बीटिंग। ये टेक अ बीटिंग एक फ्रेज है, इसका मतलब होता है आ, सफर करना, एक्सपीरियंस करना, सफर एक्सपीरियंस करना, सफर झेलना, अनुभव करना, सफर डैमेज कह सकते हो, क्षति। तो इनमें भी क्षति हुई है, इनका भी नुकसान हुआ है, ये मतलब है। सफर डैमेज इसका मतलब होता है। टेक अ बीटिंग एक फ्रेज होती है, ठीक है, इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। फिर कह रहा है while number of ministers and senior officers are supervising, तो यद्यपि ए नंबर ऑफ का मतलब होता है बहुत बड़ी संख्या में, इस अ नंबर ऑफ को आप असल्यू ऑफ भी कह सकते हो, इसका मतलब भी बहुत बड़ी संख्या में, ठीक है। तो कह रहा है कि यद्यपि बहुत बड़ी संख्या में जो मिनिस्टर्स हैं और जो वरिष्ठ अधिकारी हैं, आर सुपरवाइजिंग, वो सुपरवाइज कर रहे हैं, वो मतलब निरीक्षण कर रहे हैं, किसका, रिलीफ ऑपरेशंस का, राहत अभियानों का। गवर्नर आर एन रवि, दूसरी तरफ आर एन रवि जो गवर्नर हैं, क्वाइट इंट्रीगिंगली, इंट्रीगिंगली भी एडवर्ब है, ये क्वाइट भी एडवर्ब है, और इंट्रीगिंगली का मतलब है इंटरेस्टिंगली, बड़ा ही रोचक, इंटरेस्टिंगली ये बड़ा ही रोचक है, एक्साइटिंगली, हालाँकि इसका षड्यंत्र भी होता है लेकिन यहां पे इसका मतलब रोचक है, ठीक है। तो ये बिल्कुल रोचक है। कन्वीन्ड, कन्वीन्ड का मतलब होता है कॉल या गैदर या असेंबल, मतलब इकट्ठा करना, एकत्रित करना। तो राज्यपाल आर एन रवि है, उन्होंने इकट्ठा किया है, एकत्रित किया है meeting of the heads of department, किसको, डिपार्टमेंट्स के हेड की मीटिंग बुलाई है ऑफ द सेंट्रल गवर्नमेंट, और ये हेड किसके हैं, सेंट्रल गवर्नमेंट के हैं, टू डिस्कस द ऑपरेशन, किसके लिए, ऑपरेशंस को डिस्कस करने के लिए, ये जो अभियान चल रहे हैं उनके बारे में डिस्कस करने के लिए। डिस्कस के बाद कोई प्रपोजिशन नहीं लगता है, ये बात नोट कर लेना, ना तो डिस्कस के साथ लगता है और ना ही डिस्क्राइब के साथ लगता है, ये दोनों वर्ब हैं, इनके बाद में प्रेपोजिशन नहीं लगेगा। हालाँकि दोनों के मीनिंग अलग अलग हैं, लेकिन दोनों ही एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बेहद इंपॉर्टेंट है। ना डिस्कस के साथ प्रेपोजिशन लगता है, ना डिस्क्राइब के साथ लगता है, ठीक है। तो यद्यपि बहुत बड़ी संख्या में मिनिस्टर्स और सीनियर ऑफिशियल्स जो हैं वो सुपरवाइज कर रहे हैं रिलीफ ऑपरेशंस को, दूसरी तरफ देखो गवर्नर जो आर एन रवि है, उन्होंने बड़े ही रोचक बात है ये, इन्होंने मीटिंग बुलाई है सेंट्रल गवर्नमेंट के डिपार्टमेंट्स के हेड की कि वो इन ऑपरेशंस को डिस्कस करें, इस बारे में चर्चा करें।
तो ये था आज के इस editorial में। लाइक और शेयर ज़रूर करके जाएं और रिवीजन करके आएँ हर दिन जो भी आपने पहले पढ़ा हुआ है, क्योंकि दो चार चीज़ें ऐसी होती हैं जो आपने दो तीन दिन पहले ही पढ़ी हुई होती हैं। जैसे मैंने बताया था कि ये मैंने बता चुका, ये चीज़ मैं पहले डिस्कस कर चुका, तो ऐसी चीज़ें जब रिवाइज़ करोगे तो आपको कॉन्फिडेंस और अच्छे से डेवलप होगा। मिलेंगे अब कल एक नए सेशन के साथ, तब तक के लिए नमस्कार, thank you very much.